सब्सक्राइब करें हमारी चैनल को और पास में लगी बेल के गंडी को जरूर दबाए ताकि नए आने वाली वीडियो की नौटिम वेकेशन आपको मिलती रहे एक आदमी कहीं से गुजर रहा था तभी उसने सड़क के किनारे बदे हाथियों को देखा और अचानक रुख गया उसने देखा कि हाथियों के अगले पैर में एक रसी बदी हुई है उसे इस बात का बड़ा आश्चले हुआ कि हाथि जैसी विसालकाय जीव लोहे की जंजीरों की जगा बस एक छोटी सी रसी से बदे हुए है ये असपश्ट था कि हाथि जब चाहे तब अपने बंथन को तोड़ कर कहीं भी जा सकते थे पर किसी वज़े से वो ऐसा नहीं कर रहे थे उसमें पास खड़े महावत से पुछा कि भला ये हाथी किस प्रकार इतनी सांधी से खड़े हैं और भागने का प्रयास क्यों नहीं कर रही तब महावत ने कहा इन हाथियों को छोटे पर सही इन रस्यों से बाधा जाता है उस समय इनके पास इतने सक्ति नहीं होती है कि इस बंधन को वो तोड़ सके बार बार प्रयास करने पर भी रस्य ना तोड़ पाने की वज़े से उन्हें धीरे धीरे ये यकीन हो जाता है कि वो इन रस्तियों को तोड़ दे सकते और बड़े होने पर भी उनका ये यकीन बना दाता है इसलिए वो कभी इसे तोड़ने का प्रयासी नहीं करते आदमी आश्चर में पढ़ गया कि ये ताकतवर जानवर सिर्फ इसलिए अपना बंधन नहीं दोड़ सकते क्योंकि वो इस बात पर यकीन करते हैं कि वो ऐसा नहीं कर सकते इन हातियों की तरह ही हम में से कई लोग सिर्फ अपने पहले मिली असफलता के कारण ये मान बैठते हैं कि अब हम से ये काम नहीं हो सकता और अपने ही बनाई हुई मानसिक जंजीरों में बधे हुए पूरा जीवन गुजार देते हैं याद रखिए कि असफलता जीवन का एक हिस्सा है और नियंतर प्रयास करने से ही सफलता मिलती है यादि आप भी ऐसे किसी बंधन से बद्धे हैं जो आपको अपने सपने सच करने से रोक रहा है उसे तो डालिए अपना किमती सामया देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमारे आने वाले वेडियो से जुड़े रह सके आपको यह मोटिवेशनल कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद